शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें अरे इंस्पेक्टर साब लगता है बागवानी का बहुत शॉक रखते हैं हाँ इन पेड़ पौधों के बीच रहती हो तो थोड़ा दुख कम हो जाता है तकलीफ कम हो जाती है अच्छा है आप बताइए आपका कैसे आना हुआ आप चलिए अंदर चल के बात करते हैं जी आई आईए पायल की मौत गला दबाने से हुई थी नेच्रल डेथ नहीं थी किसी ने उसकी हद्या किये पायल और उसके पापा चले गए मेरी तो जैसे दुनिया ही बिखर गई है अक्षे कहा है कल दो पर से बाहर गया है अब तक आया नहीं अब तक आया नहीं मैं दिखता हूँ पर आपने कल दो पर से एक बार भी फोन नहीं किया उसे क्या फोन करती कोई सीधे मूँ बात करे तो मैं फोन करूँ ना मैंने सुचा आजाएगा आप उसके किसी दोस्त को फोन लगाई है जी हलो हर उपेश बिटा मैं अक्षे की ममी बात करी है नमस्ते अंटी अक्षे का है अक्षे तुमारे साथ नहीं है नहीं अंटी और एक हफते से उपर हो गया है वो अभी कोचिंग भी नहीं आता है और उसका फोन भी सुचा फारा है अच्छा वो अपने दोस्तों के साथ भी नहीं है आपको किसी पर शख है शख हाँ गौतम वो पायल का बॉइफ्रेंड अच्छी गौतम को अभी भी लगता है कि पायल के मौत के पीछे अक्षे का हाथ है और उन दोनों में जगडा भी हुआ था सर कही ऐसा तो नहीं कि गौतम ने अक्षे के साथ कुछ भी भगवान गौतम का घर का अड्रेस मालूम है भगो हाँ यही रहता है रूम नंबर फॉर्टी सेविन डी कुराल जी सर जाओ गौतम को लिगाओ यह सर माड़ें अक्षे का रूम कौनसा है यह वाला यादो यह सर गौतम का घर कई दीनों सा आया नहीं हो सर गौतम के घर पे तो ताला लगा हुआ है और पड़ोसियों ने बताया कि वो कई दिनों से आया नहीं है तुम वापस आजो जी सर मुझे बहुत डर लग रहा है सर प्लीज प्लीज मेरे बेटे को ढूंडिये दोन डोरी मैडम हम पता करते हैं चलो यह तीन पौधे लगाने के लिए दो बाई छे का लगबग गड़ा खोदा गया है तीन पौधे लगाने के लिए इत्ती बड़ा एरिया में इतना बड़ा गड़ा क्यों खोड़ा है उसने अरे यह क्या आप लोग गए नहीं अब तक यही है काफी मेहनत किया अपने इन पौधों को लगाने में हाप शौक है मेरा अच्छा लगता है मुझे यह शौक के चकर में हाथों में चोड़ियां भी चुबा लिए मतलब? मतलब यह तीन पौधे लगाने के लिए आपने इतना बड़ा गड़ा कोदा जैसे एक पूरा आदमी का लिटाने का साइज हो क्या क्याना चापते आप यादाओ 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 आप मेरा गार्डन खराब कर रहे हैं मेरा बेटा अक्षे अक्षे बता तोने अक्षा क्यों क्यों बारा है मैं सच कह रही हूँ मैने नहीं मारा इसे सत सत बताओगी या फिर थाने लिकर चलो बताओ क्या करती मैं बताओएवे क्या करती इन बच्चों के लिए मैंने अपने जिंदगी के पच्चे साल दे दिये उत बच्चों ने पल भर में मुझे सौतेला बना दिया एक बार भी मेरे बारे में नहीं सोचा तस अपने पिता की प्रॉपटी के पीछे भाग रहते क्या करती मैं मेरे आखों के सामने मेरा पती जा रहा था उसकी प्रॉपटी जा रही थी किसके सारी जीती मैं इसलिए मैंने पहले पायल को बारा मा कभी सौतेली नहीं होती पर तुम जैसे सौतेले बच्चे उसे सौतेले बना देते हैं झाल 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 प्रिस झाल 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 किसके टींट एक और फिर शाव शाव में किया झाल जाता है और फिर कल रात मैंने अक्षेय से बात की अक्षेय बिटा आजा खाना लग गया देखो, क्षे, अब पायल और तुम्हारे पापा तो चले गए, बच्चे हैं, बस हम दोनों, माँ बीटे, क्या ऐसे नहीं हो सकता, कि पिछला जो कुछ भी है, सब कुछ भूल के हम एक नई शुरुवात करें, प्यार से रहे, देखो, तुम जो चाहे कर लो, हमारे जो सौतेले रिष्टे हैं यह सगे होनी पाई में, और अब, जब पापा और पायल का श्राद भी पूरा हो गया है, तो तुम्हारे लिए यही अच्छा है, क्योंकि अगर शुबह होते ही, यहां से चले जाना, क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ, तो इस घर में तुम्हारे कोई श्राद भी नहीं करने वाला, मेरी छोड अक्षय, अपनी श्राद की सोच, जो खाना तू अभी खा रहा है ना, बिटा, वो तेरी संदगी छीन लेगा, क्यों आ रहा है मुझे, क्योंकि खाने में सहर है, क्या, सहर, उने मेरे खाने में, यह जो, आपना दो, शाहरे खाने में, आपना रहा है, अपना रहा है, क्योंकि श्राद की सहरे गावी खाने में, यह तेरी पाप की प्रापटी दिलाती हो. यह तेरी प्रापटी दिलाती हो. और फिर मैंने अक्षय को यहाँ पर दफना दिया. मैंने सोचा, अक्षय को गायब करने का इल्साम मैं गौतम पर लगा दूँगी. शायद तुम्हें नहीं पता, गुनागार की हर सोच उसे सलाखों के पीछे ले जाती है. है रस्करों जे. अलो, कंडोल रूम.